नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने विश्वसनीय YouTube channel Winners Education Point पर। जैसा कि आप सभी को ज्ञात है कि mppsc 2021 का जो आयोजन है वह 19 जून को किया जाना है। उसी में ध्यान में रखकर हमने आज का वीडियो बनाया है। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सर्वप्रथम आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एवं शेयर करें। एवं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Instamojo के लिंक के माध्यम से आप हमारे लोक प्रशासन, मध्य प्रदेश की प्रमुख रियासतें, हिंदी, एथिक्स, पॉलिटी, ज्योग्राफी एवं प्रारंभिक परीक्षा में यूनिट सेवन, नाइन, टेन आदि के नोट्स परचेस कर सकते हैं। और साथ ही साथ हमारा कॉन्टैक्ट नंबर सत्तर सड़सठ बानवे चौंतीस दस पर भी संपर्क कर सकते हैं। और आज जो हमारा वीडियो है वह mppsc प्रारंभिक परीक्षा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, जिसे हम कृत्रिम बुद्धिमत्ता के नाम से जानते हैं, उसको ध्यान में रखकर बनाया गया है। नए सिलेबस के अनुसार नोट्स unit -9 को इसमें कवर किया गया है और इससे तीन से चार प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। मात्र बाईस रुपये में आप इसे परचेस कर सकते हैं। सर्वप्रथम कृत्रिम बुद्धिमत्ता को परिभाषित करने वाले वैज्ञानिक कौन थे? यदि आप इतना तैयार कर लेते हैं तो इतना भी आपके लिए सफिशिएंट रहेगा। सर्वप्रथम कृत्रिम बुद्धिमत्ता को परिभाषित करने वाले वैज्ञानिक जॉन मैकर्थी थे। मैसाचुसेट्स तकनीक संस्थान ने किस वर्ष इस तकनीक को बुद्धियुक्त बुद्धिमान यंत्र बनाने की विज्ञान अभियांत्रिकी के रूप में परिभाषित किया? तो इसका राइट आंसर दोस्तों 1956 में इस युक्ति के रूप में प्रयोग किया गया था। हाल ही में फ्री बेसिक क्यों चर्चा में रहा है? तो यह चर्चा में रहा है क्योंकि वहनीय दरों पर इंटरनेट की उपलब्धता से तात्पर्य फ्री बेसिक कहलाता है। भारत में दूरदर्शन प्रसारण की शुरुआत जो है वह कब से की गई है, यह प्रश्न जरूर पूछा जाएगा, तो आपको याद रखना है, कई परीक्षाओं के लिए उपयोगी है कि भारत में दूरदर्शन प्रसारण की शुरुआत जो है उन्नीस सौ उन्यासी में हुई थी। परम क्या है? तो परम जो है एक भारतीय सुपर कंप्यूटर है परम। भारत में कृत्रिम बुद्धिमत्ता एवं रोबोटिक्स केंद्र की स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ छियासी में। उन्नीस सौ छियासी में भारत में कृत्रिम बुद्धिमत्ता एवं रोबोटिक्स केंद्र की स्थापना की गई थी। सर्वप्रथम कृत्रिम बुद्धिमत्ता को फिल्म में कब दिखाया गया था? तो इसका राइट आंसर दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी में। सर्वप्रथम जो कृत्रिम बुद्धिमत्ता है उसको फिल्म के रूप में उन्नीस सौ चौरासी में दिखाया गया था। एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के संबंध में डार्टमाउथ कॉन्फ्रेंस, कॉन्फ्रेंस का आयोजन कब दिखाया गया था? तो उन्नीस सौ छप्पन में इसका आयोजन दिखाया गया था। एआई अर्थात आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ही हम शॉर्ट फॉर्म में एआई और हिंदी रूपांतरण इसका कृत्रिम बुद्धिमत्ता है। एआई के क्षेत्र में एलबी नामक प्रोजेक्ट का संचालन कौन सा देश करता है? यह प्रश्न पूछे जाने की संभावना है, तो आपको ध्यान रखना है कि ब्रिटेन। एआई के क्षेत्र में एलबी नामक प्रोजेक्ट का संचालन जो है वह ब्रिटेन देश करता है।
एआई के विकास के लिए फिफ्थ जनरेशन योजना की शुरुआत कब व किस देश ने की थी? तो एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के विकास के लिए जो फिफ्थ पांचवी पीढ़ी जो होती है, फिफ्थ जनरेशन योजना की शुरुआत जापान देश के द्वारा की गई थी। किस देश? तो जापान देश। और कब की गई थी? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों 1981 में की गई थी। इसके बाद जो है एआई के विकास के लिए माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स एवं कंप्यूटर टेक्नोलॉजी की स्थापना किस वर्ष की गई? तो उन्नीस सौ तिरासी में एआई के विकास के लिए micro electronics and computer technology की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। एक बार क्वेश्चन प्रश्नों का रिवीजन कर लेते हैं शॉर्ट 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 जल्दी जल्दी, ताकि हम आगे के प्रश्नों पर चर्चा कर सकें। तो सर्वप्रथम कृत्रिम बुद्धिमत्ता को परिभाषित करने वाले वैज्ञानिक जॉन मैकार्थी थे। फ्री बेसिक वाहिनी दरों पर इंटरनेट की उपलब्धता है। भारत में दूरदर्शन प्रसारण की शुरुआत जो है उन्नीस सौ उन्यासी से प्रारंभ हुई। परम क्या है? तो परम भारतीय सुपर कंप्यूटर है। भारत में कृत्रिम बुद्धिमत्ता एवं रोबोटिक्स केंद्र की स्थापना जो है वह उन्नीस सौ छियासी में की गई थी। सर्वप्रथम कृत्रिम बुद्धिमत्ता को फिल्म में दिखाया गया था उन्नीस सौ चौरासी में। और इसके बाद का जो प्रश्न है कि एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के संबंध में डार्ट माउथ कांग्रेस का जो आयोजन है वह उन्नीस सौ छप्पन में दिखाया गया है। एआई के क्षेत्र में एलबी नामक प्रोजेक्ट का संचालन ब्रिटेन देश करता है। एआई विकास के लिए फिफ्थ जनरेशन योजना की शुरुआत जो है वह जापान ने उन्नीस सौ इक्यासी में की थी। एआई के विकास के लिए माइक्रो माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स एवं कंप्यूटर टेक्नोलॉजी की स्थापना जो है वह उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। इसके बाद जो हम चर्चा करते हैं आगामी प्रश्नों पर, उनको भी हम देखते हैं जो कि आज जिनका जानना आपके लिए उपयोगी है। कृत्रिम बुद्धिमत्ता की अवधारणा मैकेनिकल मैन से संबंधित कहानियों से प्राप्त होती है। यह किस भाषा में आई है? तो इसका राइट आंसर है ग्रीक भाषा में आई है। यदि मशीन अपनी बेहतर सोच वाली मशीन बना देगा, यदि मनुष्य अपनी बेहतर सोच वाली मशीन बना लेगा तो मनुष्य के अस्तित्व के लिए ही सबसे बड़ा खतरा उत्पन्न हो जाएगा। यह कथन किसका है? तो दोस्तों यह कथन बिल गेट्स का है। आप में से निश्चित ही बिरले ही प्राणी होंगे जिनने बिल गेट्स का नाम नहीं सुना होगा, बाकी सभी लोग बिल गेट्स के बारे में जानते हैं। और यदि मनुष्य अपनी बेहतर सोच वाली मशीन बना लेगा तो मनुष्य के अस्तित्व के लिए ही सबसे बड़ा खतरा उत्पन्न हो जाएगा। यहाँ पर हम आपको बता दें कि आप हमें फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम आदि के माध्यम से भी ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे हस्तलिखित नोट्स भी परचेस कर सकते हैं। मशीन लर्निंग को किस विभाग का हिस्सा माना जाता है? तो कृत्रिम बुद्धिमत्ता हिसाब का जो मशीन लर्निंग को है कृत्रिम बुद्धिमत्ता विभाग का हिस्सा माना जाता है। भारत सरकार ने बाढ़ प्रबंधन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का इस्तेमाल करने के लिए किस तकनीकी कंपनी के साथ समझौता किया है? तो इसका राइट आंसर गूगल। गूगल जो कि आज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के क्षेत्र में अपना महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। भारत सरकार ने बाढ़ प्रबंधन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का इस्तेमाल करने के लिए जो है वह तकनीकी कंपनी के साथ समझौता किया है, वह गूगल है, गूगल। मनुष्य हजारों वर्षों के धीमे जैविक विकास क्रम का परिणाम है जो एआई का मुकाबला नहीं कर सकता है। कथन किसका है? कथन भी ऐसे पूछे जाते हैं और आप इनमें कंफ्यूज होते हैं तो हमें याद रखना है यह कथन स्टीफन हॉकिंग का है कि मनुष्य हजारों वर्षों के धीमे जैविक विकास क्रम का एक परिणाम है जो एआई का मुकाबला नहीं कर सकता है। इसके बाद जो है आपको प्रमुख रूप से प्रश्न हम देख, सोफिया क्या है? तो एआई युक्त रोबोट है सोफिया। सोफिया के यदि बारे में पूछा जाता है तो आपको ध्यान रखना है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कृत्रिम बुद्धिमत्ता युक्त रोबोट है सोफिया। सोफिया रोबोट को किस देश में नागरिकता दी है? तो सऊदी अरब में जो है सोफिया रोबोट को सऊदी अरब की नागरिकता दी गई है। भारत ने वैज्ञानिकों को कार्बन मोनोट्यूब पर अनुसंधान कब से प्रारंभ किया है? तो इसका राइट आंसर है सन 1990 से। भारत ने वैज्ञानिकों को जो है कार्बन मोनोट्यूब पर अनुसंधान जो है 1990 से प्रारंभ किया है। जॉन मैकार्थी आदि बहुत से यहाँ पर प्रश्न हैं जो आपको देखने को मिलेंगे, तो आज ही आप हमारे पीडीएफ मात्र बाईस रुपये में परचेस कर सकते हैं और साथ ही साथ हमारे कॉन्टैक्ट नंबर सत्तर सड़सठ बानवे चौंतीस दस पर जाकर संपर्क करके प्राप्त कर सकते हैं। तो आज आपके लिए सुनहरा अवसर है, मुख्य परीक्षा के द्वार भी आपके लिए खुल चुके हैं। एमपीपीएससी 2020 की मुख्य परीक्षा जो कि 24 से 29 मार्च है, 24 से 29 मार्च के मध्य आयोजित होना है। साथ ही साथ एमपीपीएससी 2019 का भी जो अभी निरस्त कर दिया गया है परिणाम, उसके आधार पर भी मुख्य परीक्षा के अभ्यर्थियों को देने मिलेगी। तो अपनी तैयारी जो है वह सुचारू रूप से करते रहें और प्रारंभिक एवं मुख्य परीक्षा के अनुसार परचेस कर सकते हैं। अपने मित्रों को भी सलाह दे सकते हैं कि हमारे चैनल से जुड़ें और इसको परचेस करें। धन्यवाद।